नमस्कार बहुत स्वागत आप देख रही हैं नमस्कार बहुत स्वागत आप देख रही हैं कुछ ऐसे काम है जो हमें अपने घर में बिल्कुर नहीं करने चाहिए यदि हम अपने जीवन में उन कामों को रोजमर्रा की जिंदगी में करते हैं तो हमें परेशानी जरूर होती है तो चलिए आपको बताते हैं आखिर कौन से है वो काम जो आपको बिल्कुल नहीं करने है जिस घर में नारी का अपमान होता है तो इस घर में कभी भी लक्षमी का वास नहीं होता जिस घर में औरतों के साथ कोई भी बदसलूखी होती है तो ऐसे घर में मालक्षमी प्रवेश नहीं करती है और नहीं धन उनको देती है तो उनको धन से समस्या का सामना करना पड़ता है परेशानी जीवन भर उनको जहल नहीं पड़ती है भुलकर भी इस तरी का अपमान आपको नहीं करना है आप अपने घर में अपने घर में जो भ गुरुबार के दिन बुल कर भी ना करें या फिर रात के शमय में आप बिलकुल भी ना खुन ना काटें इसा माना जाता है ये करना बहुत ज़्यादा अशुव होता है ये आप ऐसा करते हैं तो आपको परेशानी जरूर होगी साथ ही आपके घर में नकारात्मक शक्ति प्र ढ़ुको सीधे मالक्षUSE से जोड देखा जाता है और एसा माना जाता है जो शाम के समय झाडू लगाता है उसको दिक्कत होती है और वो उसके घर में गरीवी दस्तेक देनी लगती है गरीवी का वास हो जाता है वहीं आपको बता दे शास्त्रों में मानता है कि रात को हमें सेविंग बिलकुल नहीं करने चाहिए यानि कि हमको अपनी दाड़ी बिलकुल नहीं बने चाहिए अगर आप ऐसा करते हैं तो उनसे मालक्ष्मी रूट जाती है और मुसीबत का सामना उनको जरूर करना पड़ता है परेशानी उनके घर में आ जाती है और उनको जहलने के लिए मालक्ष्मी रूट रूट दिखाती है जिसके चलते धन से जुड़ी उनको समस्या भी होती है वहीं आपको बता दें तुलसी को हमारे हिंदु धर में काफी जादा महत्ता दी जाती है माना जाता है कि तुलसी की पूजा करने से हमारे घर में, हमारे जीवन में, हमारे व्यापार में, नौकरी में, कारोबार में किसी भाग की कमी नहीं होती है इसलिए आप भोलकर भी गंदे हातों से या गंदे समय में आपको तुलसी को बिलकुल नहीं चुना है इन पर आपको अमल करना है कुछ ऐसे काम अगर आप नहीं करेंगे तो आपके जीवन में मालक्षमी का आशिरवाद हमेशा बना रहेगा और आपके घर में धन की कोई भी कमी नहीं रहेगी तो दर्शकों आज के इस खास प्रोग्राम में बस इतना ही हम फिर आजिर होते हैं किसी अनजानकारी के साथ तब तक के लिए आप देखते रहेए और बने रहेए नेक्स्ट नाइन बक्ति सागर के साथ नमस्कार